वेलकम, बहुत स्वागत है आपका। आज मैं आपके सामने बहुत ही अच्छा प्लान लेकर आया हूँ। तो एक हज़ार वर्ग फीट, जी हाँ, एक हज़ार स्क्वायर फीट में ये निर्मित प्लान है, जिसको मैं देखिए किस प्रकार से इसमें टोटल आपको मिल जाते हैं, टोटल जो चीज़ें मिल जाती है इसमें थ्री रूम मिल जाते हैं आपको, मतलब दो इसमें आपको शयन कक्ष है, एक गेस्ट रूम है। गेस्ट रूम के साथ आपको एक बड़ा सा सामने में बरामदा मिल जाता है और सीढ़ी घर उसमें है। साथ में आपको एक बड़ा साइज का हॉल मिल जाता है। हॉल की साइज काफ़ी बड़ी रखी गई है। एक रसोई घर, एक शौचालय, बाथरूम, इसमें टोटल चीज़ें मिल जाती है। मैं इसे करीब करीब अब पूरा कर चुका हूँ। इसमें वाल जो है नौ इंच वाले ब्रिक्स के अनुसार मान के बनाया गया है। अब मैं इसमें ये डोर का सिंबल लगा देता हूँ। ये मैंने डोर का सिंबल, सभी डोर जो है इसमें हमने सिंगल डोर वाले लगा दिए हैं। ऐसी आपकी इच्छा, लेकिन वर्तमान समय में सिंगल डोर वाले ही लोग प्रीफेयर करते हैं और ये अच्छा रहता है चूँकि ये वाल के किनारे जाके लग जाता है। हालांकि फ्रंट वाले डोर को दो वाले देना चाहिए, दो पल्ले वाले, वो अच्छा माना जाता है। तो इसमें देखिए दो आपको बड़े साइज़ के बेडरूम मिल जाते हैं। बेडरूम का साइज़ लगभग लगभग आपको जो है 120 स्क्वायर फीट जो स्टैंडर्ड साइज़ होता है उसको मेंशन मेंटेन करने का ये प्रयास किया गया है। और इसमें ये जो तीन एक गेस्ट रूम है उसकी भी साइज़ वही रखी गई है। आपको एक बड़ा हॉल है, हॉल की साइज़ की बात करें तो ये लगभग लगभग 200 वर्ग फीट के आसपास में आपका हॉल है। हॉल बड़ा साइज़ का रखा गया है।
बहुत ही अच्छा प्लान। कुल स्क्वायर फीट की बात करें तो पहले मैं इसकी मेजरमेंट बता दूं। इस स्थान से इस स्थान तक, अर्थात इसकी चौड़ाई जो है ये है 25 फीट, मैं यहाँ लिख देता हूँ 25 फीट। और इसकी लंबाई की बात करें तो यहाँ से यहाँ तक कुल लंबाई है 40 फीट, 40 फीट है। इसमें जितने भी ब्लू से वाल है, ये जितने भी ये सिंबल हैं, ये सभी विंडोज के हैं, प्रॉपर वेंटिलेशन के लिए, खिड़कियों के लिए है। तो चलिए अब मैं इसकी यहाँ इधर से इसकी एंट्रेंस है। अब जैसे यहाँ से एंट्रेंस करते हैं, यहाँ से अंदर जाते हैं, यहाँ पर थोड़ी सी दो डोर जो है अधिक चौड़ी लगानी है आपको, फ्रंट में ये होनी चाहिए बड़े डोर। तो यहाँ से प्रवेश करते हैं, ये आपका बरामदा बन जाता है। बरामदा है, लोग यहाँ आएंगे, बैठ सकते हैं, यहाँ पे आप चेयर टेबल पर लगा सकते हैं। यहाँ से आपको सीढ़ी है, बिल्कुल इस प्रकार से घूमते हुए ऊपर चली गई, मतलब बरामदे पर से आपको यहाँ सीढ़ी का इसमें निर्माण कर दिया। इसकी यहाँ से यहाँ तक की बात करें तो यहाँ से यहाँ पर से यहाँ तक की बात करें तो ये बारह फीट है। मैं इसमें लिख देता हूँ, ये बारह फीट है, ये फोर्टी फीट टोटल है, ये बारह फीट की ली गई है। और यहाँ से यहाँ तक जो है ग्यारह फीट तीन इंच आता है, ग्यारह फीट तीन इंच। आपको यहाँ पर गेस्ट रूम मिल जाता है बरामदे के पास, बिल्कुल गेस्ट रूम के रूप में यूज किया जिस भी करे। इसमें आपको कुल तीन रूम मिल जाते हैं। तो ये आपके रूम है। रूम की मैं साइज की मेजरमेंट की बात कर दूँ तो ये बारह फीट यहाँ हो जाते हैं और इधर ग्यारह फीट तीन इंच हो जाते हैं। तो किस वाल को कुछ बात किया गया है, इसमें सभी जो है वाल हमने इसमें नौ इंच वाले ब्रिक्स को मान के बना दिया है। ऐसे आपकी इच्छा, आप किस हिसाब से बनाते हैं एडजस्टमेंट कर लीजिएगा। तो ये ग्यारह गुने बारह का ये बहुत अच्छा आपको एक मिल जाता है एक बड़ा साइज का रूम, इसके एक डोर इधर है, एक डोर अंदर खुलते हैं, यहाँ से एक डोर ये बड़े साइज के आप हॉल में प्रवेश कर जाते हैं। हॉल की मैं बात करूँ तो ये लगभग जो है आपको मिल जाते हैं करीब बारह गुने बारह गुने पंद्रह पे मिल जाते हैं। तो ये लगभग लगभग एक सौ अस्सी स्क्वायर फीट में लिख देता हूँ, स्क्वायर फीट के लगभग ये आपको हॉल मिल जाता है, ये आपको हॉल मिल जाता है, बड़ा साइज का हॉल है। इस हॉल से सब कुछ कनेक्ट है। जैसे ही आप हॉल में आए, यहाँ से सीढ़ी घर कनेक्ट है, गेस्ट रूम कनेक्ट है, आपकी ये रसोई घर है, ये किचन है। इसकी किचन की मैं मेजरमेंट की बात कर दूँ तभी मैं इसकी मेजरमेंट लिख देता हूँ तो आपको ये पकड़ में आएगा। मैं थोड़ा सिम्बॉल इसमें बना देता हूँ। हाँ, ये रसोई घर है आपकी। किचन की बात करें तो ये आठ गुने आठ गुने आठ में ये आपको रसोई घर बनाई गई है। आठ गुने आठ में स्टैंडर्ड साइज की है, चौंसठ वर्ग फीट में रसोई घर है। ये आपको चार गुने आठ में शौचालय बाथरूम बना दिया गया है। और आपको ये बिल्कुल ये हॉल सेंटर में है, इससे दो रूम लगा हुआ है, दोनों अच्छे खासे बड़े साइज के रूम है। इसकी मैं बात कर लूँ तो बारह गुने ग्यारह पॉइंट तीन इंच, ये बारह फीट गुना ग्यारह पॉइंट तीन इंच, इस प्रकार से रूम है। तो आप देख रहे हैं कि मात्र 800 वर्ग, ये 1000 स्क्वायर फीट है, चालीस गुने पच्चीस। इसमें आपको कितने सुंदर स्टैंडर्ड से एक दो तीन बड़े साइज के रूम मिल जाते हैं, एक बड़ा साइज का हॉल मिल जाता है, रसोई घर, बरामदा, किचन और लेटरिन बाथरूम सब कुछ एडजस्ट है बहुत ही अच्छी तरीके से। मतलब छोटे से जगह में जगह में प्रॉपर एडजस्टमेंट। हज़ार स्क्वायर फीट में आपको थ्री बी एच के उसके साथ बरामदा और बरामदे भी, बड़ा बरामदा बड़ा हॉल के साथ मिल जाता है। इससे मिलते जुलते प्लान में इसका मेजरमेंट के अनुसार नक्शा बनाया जा सकता है। धन्यवाद।